जाति जनगणना के बाद जब नीतीश के सांसद उनसे नाराज होने लगे तो नीतीश कुमार के करीबी बताते हैं कि उनको कहीं और से ऑपरेट किया जा रहा है, वो किसी और की जुबानी बोल रहे हैं। यानी नीतीश कुमार को अब ये डर है कि उनके सांसद को कोई और ऑपरेट करने लगा है। उनके सांसद अब किसी और के कहने पर नीतीश कुमार के खिलाफ पटना में बैठक करने जा रहे हैं। जी हाँ, जहां एक तरफ जातिगत जनगणना कराकर नीतीश कुमार अपनी पीठ थपथपा रहे थे, अब ये बोल रहे थे कि जातिगत जनगणना कितना जरूरी है आप देख लीजिए, और अब उन्हीं के नेता जो हैं उनके खिलाफ पटना में मोर्चा खोलने वाले हैं। विस्तार से आपको समझाएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब नीतीश कुमार जातिगत जनगणना कराते हैं। 500 करोड़ का ये पूरा मामला रहता है। जाति आधारित जनगणना पूरे बिहार में होती है, रिपोर्ट आता है और जैसे ही रिपोर्ट आता है नीतीश कुमार के करीबी नेता, नीतीश कुमार के करीबी सांसद नाराज हो जाते हैं। उनका मानना होता है कि उनके समाज को जानबूझकर कम कर दिया गया, तीन परसेंट भी नहीं किया गया, तीन परसेंट से नीचे ही रखा गया। और उसके बाद वो अपने समाज की एक बैठक बुलाते हैं और उस बैठक के बुलाने से पहले नीतीश कुमार के करीबी नेता बताते हैं कि वो सांसद जो है, जो सुनील कुमार पिंटू जिनका नाम है, जो सीतामढ़ी से सांसद हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर ये सब कुछ कर रहे हैं। 2019 में सुनील कुमार पिंटू जो है JDU में शामिल होकर JDU के टिकट पर चुनाव लड़कर सांसद बने थे और अब नीतीश कुमार का पोल खोल रहे हैं। वो बता रहे हैं कि नीतीश कुमार ने जानबूझकर जाति आधारित जनगणना कराकर उनके समाज को कम दिखाया है। और अब आठ अक्टूबर को एक पटना में रैली होने जा रही है, या यूं कहे कि एक बैठक होगी। उस बैठक के बाद ये डिसाइड होगा कि आगे क्या करना है, आगे किस तरीके से सड़कों पर उतरकर नीतीश कुमार के खिलाफ प्रदर्शन करना है। और ये सब कुछ जो है वो JDU का एक सांसद कर रहा है। अब 2024 में चलते हैं, 2024 में लोकसभा का चुनाव है और नीतीश कुमार के सांसद अभी से ही नीतीश कुमार का विरोध करने लगे, तो समझिए कि नीतीश कुमार की स्थिति क्या होगी। सुनील कुमार पिंटू एक मजबूत नेता है, सीतामढ़ी में उनकी एक अच्छी पकड़ है और जब सीतामढ़ी से JDU का सांसद ही JDU के खिलाफ हो गया तो एक सीट तो JDU का ऐसे ही कम हो गया। अब आगे देखिए क्या होता है। 2024 के लिए नीतीश कुमार अपनी कमर कस चुके हैं, तैयारी पूरी तरीके से कर ली गई है। जाति आधारित जनगणना एक इसकी कड़ी भी थी। समझिए कि 2024 की सीढ़ी की एक पहली जो कड़ी होती है वो थी, और नीतीश कुमार ने जैसे उस पर कदम रखा अपने ही लोग विरोध करना शुरू कर दिए। अब देखते हैं क्या होगा, जाति आधारित जनगणना कराकर नीतीश कुमार फंसे हैं या बचे हैं, ये तो देखने वाली बात होगी। अब तेली समाज का एक पटना में बैठक होगा और उस बैठक के बाद नीतीश कुमार का विरोध होगा। अब देखिए क्या होता है 2024 में। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें जनता जंक्शन।